हेलो दोस्तों, आज हमने आपके साथ शेयर किया है मठरी बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और एकदम खस्ता बनके तैयार होगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, पसंद आए लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक पाव मैदा ले लिया है और एक पाव सूजी ले लिया है और एक पाव चीनी भी ले लिया है और हमने एक पाव गेहूं का आटा ले लिया है। सबका जो रेशियो है ना इक्वल है। और थोड़े से दूध को भी ले लिए हैं। अब एक बर्तन में ना सभी को डाल के ले लेंगे। तो हम सभी को एक एक करके डाल लेते हैं, सूजी, चीनी, मैदा, आटा सबको। अब करना क्या है ना, सबको एक बार मिक्स कर लें हाथ के द्वारा। फिर इसके बाद इसको फेंटना है। तो हमने यहाँ पे दूध लिया है तो दूध को डाल के हम फेंटेंगे। अगर आपके पास दूध नहीं है ना तो आप इसे पानी में भी फेंट सकते हो। अगर आपके पास दूध ज़्यादा हो तो टोटली दूध ही में फेंट ले। अगर दूध नहीं है तो आप इसमें पानी का यूज कर सकते हैं। तो इसी तरीके से इसे फेंट लेना है और बहुत ज़्यादा ना गीला नहीं रखना है, बस इसी तरीके से फेंट लेना है। ना तो बहुत ज़्यादा सूखा ना तो गीला, मीडियम में रहना चाहिए। तो हम आपको फेंट लेते हैं तो आपको दिखाते हैं। तो देखिए बस इसी तरीके से ना आपको फेंट लेना है। अब करना क्या है ना, इससे ना एक घंटे के लिए रेस्ट पे रखना है ताकि जो सूजी है अच्छे तरीके से फूल जाए और जो चीनी है वो भी अच्छे तरीके से गल जाए। तो इसे हम एक घंटे के लिए रख देते हैं रेस्ट पे। तो मिलते हैं एक घंटे के बाद। तो यहाँ पे एक घंटा हो चुका है, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इधर आप लोग देख सकते हो पहले कितना गीला था, अब पहले से कितना सूख चुका है, यानी सूजी अच्छे तरीके से फूल गई है। अब एक बार ना हाथ के द्वारा इसे बढ़िया से ऐसे मिक्स कर ले ताकि अच्छे से फिर से फिटा जाए। अब अब करना क्या है ना, थोड़ा सा सूखा आटा या मैदा मतलब हाथ में ऐसे लगा के इसका ऐसे गोल गोल लोई बनाने के बाद ऐसे ना प्रेस कर दें, हल्का से दबा दें, चिपटा कर दें, फिर इसको रख देना है। इसी तरीके से अपना सारा मठरी के शेप में बना लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा मोटा, मीडियम में रखना है। तो बस इसी तरीके से हम अपना सारा बना लेते हैं। तो हमने इधर मतलब कढ़ाई में तेल को डाल के रख दिया था पहले से ही गर्म होने के लिए। तेल गर्म हो गया है, चलिए इसको तल लेते हैं डाल के। और तेल को ना अच्छे से गर्म करना है। एक बार तेल को अच्छे से गर्म कर ले हाई फ्लेम पे, फिर इसे लो फ्लेम पे मतलब पकाना है। तो एक एक करके हम सभी को तेल में डाल देते हैं। तो तेल बढ़िया से गर्म है हमारा, आप लोग देख भी सकते हैं। तो सभी को डाल देते हैं। अभी इसे ना पलटना नहीं है, जब नीचे की तरफ लाल हो जाए तब इसे पलटना है। तो इसे अभी पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। तो मेरा लाल हो चुका है, हम इसे पलट देते हैं और नीचे की तरफ ना पकने के लिए छोड़ देते हैं।
तो इधर आप लोग देख सकते हैं हमने एक एक करके सभी को पलट दिया है। अभी नीचे की तरफ़ पक रहा है यह। जब अच्छे तरीके से पक जाए तो फिर इसे ना उलट पलट के बढ़िया से क्रिस्पी होने तक पका लेना है और बहुत ज़्यादा खस्ता बन के तैयार होता है। सच मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। तो बस इसी तरीके से ना इसको पका लेना है। तो हमारा हो चुका है। अब हम ना हम इसे निकाल लेंगे अपने एक बर्तन में। तो फटाफट से पहले इसको निकाल लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं और हमारा जो यह मठरी का रेसिपी है ना, बहुत बढ़िया बना है। अगर आप सबको वीडियो पसंद आए, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे इसी तरह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।